आप में से बहुत ही कोई का सवाल था कि ATM card का चार्ज तो 300 रुप्य है तो हमारा 354 रुपय क्यों गट रहा है या 200 रुपय है तो 236 रुपय क्यों गट रहा है या किसी का 1,000 गट रहा है या किसी का 500 है तो 500-600 रुपय क्यों गट रहा है देखे एक्चुली यह जो है Central Bank of India का ATM से अपडेट लाया है इसके मैंने अपडेट आपको देवी दिया था आप में से हो चकता है बहुत ही कोई नहीं मिला होगा information वैसे वो वीडियो मेरा काफी पहले ही आ चुका है तो थी मैंनों पहले ही यानि कि सेक्टेमबर एक सेक्टेमबर 2020 से वन्होंने अपना ATM card का नए चार्जेस जो है लाग उकिये थे जिसमें से ATM card का चार्जेस में वरोत्री कही गई थी जहां मालेजी 206 रुपया क्योंकि 200 रुपया ATM card का चार्ज है उसमें 36 रुपया आपका GST service चार्ज काटा गया 18% GST काटा जा रहा है वहीं अगर वीजा card लेते हैं तो उसका 500 रुपय चार्ज है जिसमें आपको 554 रुपया है या उससे अधीक भी payment करना पर सकता है क्योंकि इसमें सर्विस चार्ज यानि कि आपका जो ATM card का बनाने का चार्ज है उस बनाने का चार्ज भी लग रहा है क्योंकि आपका नाम लिखवाते हों उसका भी राम और वहीं अगर आप ब GST समेथ 18% GST और service charge भी काटा जा रहा है बहुत ही कोई conclusion कि sir हमारा तो इतना पैसा कड़ीया लेकिन ATM कार तो इतना इसा होता है कि बहुत कोई नाँ कर जाता है और किसी को मिल जाता है चार्ज भी नहीं करता है क्यों करता है क्या होता है कि ATM card मिल जाता है उसके पात जाब का yearly करना सुरूब कापी ज्यादा तो मेरा इतीन से भी कटना स्टाइथ हो गया मिलते हैं किसी अगली इंफोर्मेशन के साथ जहीं जबार